हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं रामवीर राजपूत, स्वागत कर रहा हूं आपका gmade पर। और आज हम विशेष क्लास में पढ़ने वाले हैं HAMMER. HAMMER में भी हम विशेष तौर पर आज देखेंगे हैंड HAMMER के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट हो जाइए, ज्यादा से ज्यादा अपने जो भी मित्र हैं उनको शेयर कर दे क्लास को, ताकि इस क्लास का मजा दुगना हो सके। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, HAMMER में काफी सारे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे गए हैं पिछले परीक्षाओं में। 2018 में इसमें एग्जाम में क्वेश्चंस आए हैं और बहुत सभी ट्रेडों में HAMMER जो है वो पढ़ाया जाता है, इसलिए सभी ट्रेडों के लिए HAMMER बहुत ज्यादा जरूरी है। सुबह दस साढ़े दस बजे का सेशन रहता है ये हमेशा, आप साढ़े दस बजे जुड़ना ना भूलें, कुछ विशेष पढ़ने के लिए, कुछ अलग पढ़ने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को और बताते हैं आपको। HAMMER के बारे में अगर हम देखें तो HAMMER के पार्ट यहां दिए गए हैं। तो HAMMER के भाग कौन कौन से, तो जरा ध्यान से सुनना। HAMMER को अगर हम विशेष रूप से डिवाइड करते तो दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, हेड और हैंडल। हेड और हैंडल। अब अगर हम बात करते हैं किसकी, हमारे सिर्फ हेड की बात करें तो हेड के जो भाग रहेंगे वो अलग अलग क्या रहेंगे। ऊपर वाला भाग, सबसे पहला भाग क्या होता है, पिन। ठीक है, इसे पिन कहा जाता है। पिन क्या होता है, पिन के आधार पर ही HAMMER का वर्गीकरण किया गया, मतलब उसको बांटा गया है अलग अलग पार्ट्स में, अलग अलग तरीके के HAMMER डिजाइन किए गए हैं। और इस पिन से हम एक अपने इच्छा के अनुसार, मतलब इस पिन से, यानी जो अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो पिन के HAMMER होंगे, उन्हें उन पिन HAMMER से हम अपनी इच्छा के अनुसार जो भी आकार देना चाहें किसी वस्तु में वो दे सकते हैं। यानी पिन का अलग-अलग होना भी जरूरी है और पिन के बिना काम भी नहीं हो सकता। बाकी अगर चोट पहुंचाना है तो आपका फेस ही बहुत होता है, जिसे आगे वाला भाग जिसे क्या कहा जाता है, फेस। एक और बात ध्यान रखिएगा, परीक्षा में पूछा गया है कि भाई HAMMER किस धातु का बना होता है या HAMMER का हेड किस धातु का बना होता है, तो ध्यान रखिएगा हाई कार्बन स्टील का। ध्यान सुनिएगा, ये हाई कार्बन स्टील का बना होता है और इसका स्ट्रेंथ टेस्ट किया जाता है रॉकवेल मशीन के द्वारा, एचआरसी में इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। और जब आप इससे किसी चीज पर चोट मारते हैं तो वह चीज क्या होती है, या तो अपने आकार में परिवर्तन करेगी अगर आप, या फिर उसका उसका जो कार्य होगा या जो भी आप काम कर रहे हैं, जैसे आप कील ठोकने का काम कर रहे हैं तो कील आपकी क्या हो जाएगी, जो भी दीवार वगैरह में होगी वो ठुक जाएगी। इसके अलावा अगर आप किसी चीज को फैलाना चाह रहे हैं, मोड़ना चाह रहे हैं, तो जो भी आप करना चाह रहे हैं वो काम कंप्लीट हो जाएगा। HAMMER का मुख्य कार्य मशीनिंग कार्यों में क्या करना, सहायता प्रदान करना है ना, या फिर जो भी आपके जो जिस भी आप जॉब पर काम कर रहे हैं, जिस भी जॉब पर आप फोर्जिंग कर रहे हैं, तो वहाँ फोर्जिंग में मदद करना। तो मशीनिंग कार्यों में और भी कई सारे टूल्स प्रयोग में लाए जाते हैं, तो उसमें एक HAMMER भी एक होता है, और लेकिन इसका मुख्य कार्य क्या है, फोर्जिंग करना, फोर्जिंग करना, ठीक है, फोर्जिंग करना, ठीक है। तो ध्यान से समझ गए होंगे मेरी बात, किसी चीज को कूटना, पीटना, दबाना फोर्जिंग कहलाता है। अब इसके भाग देख लेते हैं। पहला भाग पिन है, फिर इसके बाद निचला ये वाला भाग क्या है, नेक है। इसके बाद में आ जाता है आई होल, ये अंडाकार होता है। आई होल कैसा होता है, अंडाकार, अंडाकार रहेगा, ठीक है। इसके बाद में वेट्स आ जाता है, ये बीच वाला भाग हो जाता है। वेट्स क्या मतलब क्या होता है, इसके अंदर जब हैंडल को फंसाया जाता है तो छोटी छोटी कीले चिपिंग वगैरह इसके अंदर लगा दी जाती है ताकि हैंडल क्या हो, मजबूती से अपनी ग्रिप बनाए रखे, किसके साथ में, हेड के साथ में। इसके बाद का भाग क्या कहलाता है, नेक। ये ये यहाँ पर जो नेक बनेगी ये अलग अलग आकार की रहेगी, ऊपर के पिन के अनुसार रहेगी। ये नौ, ये वाली नेक हमेशा फिक्स रहती है, ध्यान रखिएगा। पिन से कार्य करते समय बीच बीच में हमें सामने वाले हेड से हैवी फोर्स लगाना पड़ता है, इसलिए ये वाला जो सामने वाला जो हेड है, सामने वाला ये जो फेस है, ये जो फ्लैट फेस है, ये प्रत्येक HAMMER में होना जरूरी है। ऐसा नहीं कर सकते, इसका उपयोग बहुत ज्यादा होता है। पिन का उपयोग एक विशेष शेप देने के काम आता है। उस समय पर बीच में अगर हमें हैवी लोड की जरूरत पड़ जाए तो हम किसका, फेस का उपयोग करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद में जहाँ से फेस शुरू होता है वहाँ से लेकर के फेस के स्टार्टिंग पॉइंट तक ये जो बीच वाला भाग होता है इसका वजन बढ़ाने का काम करता है। जनरली इसे हम पोल के नाम से भी जानते हैं, क्लियर है। और आगे हमारा ये फेस, ठीक है। तो ये अपन ने समझ लिया किसके बारे में, हेड के बारे में। अब बात करते हैं हैंडल। तो हैंडल के दो भाग होते हैं, एक नेक होता है और एक ग्रिप होता है। ग्रिप जहाँ से हैंडल, जहाँ से हथौड़े को पकड़ा जाता है वो क्या है आपके ग्रिप कहलाएगा। चलिए अब हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगले पॉइंट पर हमारा क्या है, तो ध्यान से सुनो, ये है अब हमारा बॉल पिन HAMMER, यानी पिन के आधार पर जो वर्गीकरण किया गया है उसमें पहला जो पार्ट आता है वो है बॉल पिन HAMMER. और बॉल पिन HAMMER के विशेष रूप से मैं आपको बता दूँ, शेपर मशीन जो होती है उस पर अगर कोई जॉब आ रहा है तो उसको दिशा प्रदान करने का भी कार्य यह करती है। एग्जाम में पूछा गया था इसलिए मैंने आपको बता दिया। इसके साथ साथ रिविट, अगर आप रिविट ठोक रहे हैं, रिविट ठोकने के बाद में रिविट के फेस को अगर आपको चपटा करना है तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी वेल्डिंग शॉप में अगर आप वर्क कर रहे हैं, वेल्डिंग शॉप करने के बाद में ऊपर की साइड जो स्लैग जमा हो जाता है, यानी वेल्डिंग होने के बाद में अवशिष्ट जो होता है, जो वेल्डिंग सतह के ऊपर जमा रहता है, उसको भी हटाने का काम कौन करता है, बॉल पिन HAMMER करता है। यहाँ पर देखिए रिविट के ऊपरी भाग को ये क्या कर रहा है, चपटा कर रहा है। कौन कर रहा है, बॉल पिन।
Ball pin. समझ में आ गई होगी बात। बाकी इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, हमारे ऐप में मिल जाएगी। ध्यान रखिएगा, वैसे देखा जाए तो सभी हैमर्स का, जितने भी हैंड HAMMER हैं उनका वजन रहता है 0.11 किलोग्राम से 0.91 किलोग्राम, ठीक है, 0.11 केजी से 0.91 केजी के बीच में, ठीक है। तो ये इसका वजन रहता है। लेकिन यहां पर बॉल पिन की विशेष रूप से बात की गई है तो ध्यान नहीं रखिएगा, ये आपके हल्के कार्यों में अगर प्रयोग में लाया जाएगा तो 0.33 किलोग्राम का रहेगा, ठीक है, 0.33 किलोग्राम का रहेगा। और अगर भारी कार्यों में प्रयोग में लाया जाए 0.45 किलोग्राम से 0.91 किलोग्राम तक प्रयोग में लाया जाएगा अधिकतम, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे मेरी बात को। यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि बॉल पिन HAMMER का पिन जॉब के साथ किस प्रकार का संपर्क बनाता है। बॉल पिन HAMMER का पिन, पिन यानी ऊपरी भाग सतह के साथ किस प्रकार का संपर्क बनाता है, तो आपको बताना है एग्जाम में और बोलना है पॉइंट कांटेक्ट बनाता है। कौन सा बनाता है? पॉइंट कांटेक्ट बोले तो बिंदु संपर्क बनाता है। क्लियर है? और इससे जो लगने वाली चोट होती है वो किसी भी जगह को फ्लैट करने में, शीघ्रता से फ्लैट करने में ज्यादा काम आती है, इसीलिए इसका प्रयोग रिविटिंग में भी किया जाता है। रिविटिंग का मतलब रिविट लगाने की प्रक्रिया रिविटिंग कहलाती है। चलिए, रिविट आप लोग जानते होंगे, आपने देखा होगा, अगर आपने चाय बनाने वाला अपना बर्तन देखा हो तो उसके हैंडल को जो जोड़ा गया है वो भी रिविट के माध्यम से जोड़ा गया है ना। इसके अलावा पुराने टाइम में बाल्टी वगैरह आती थी, उसमें भी क्या होती थी, रिविट, एक प्रकार पूरी रिविट, रिविट से रिविटिंग करके जोड़ी जाती थी, ठीक है। तो काफी सारी जगह आपने रिविटिंग देखी होगी। इसके बाद में नेक्स्ट अगले पॉइंट पर चलते हैं हम। अगला पॉइंट आपसे क्या कह रहा है भाई, ध्यान सुनो, अगला पॉइंट, हाँ, अब आते हैं क्रॉस पिन HAMMER. यहां पर बहुत सारी भ्रांतियां रहती हैं बच्चों के दिमाग में, और कभी-कभार क्या होता है कि अब मैं ज्यादा नहीं कहना चाहूंगा, बस आप यहां ध्यान दीजिए। यहां पर आपको 100% और ऐसी जानकारी मिलेगी जो कि आप अपने जीवन में कभी भी नहीं भूलेंगे। तो ध्यान सुनना, cross pin hammer. Cross pin से मतलब यहां पर यह होता है कि जो हैंडल होगा, जो हैंडल होगा, यहां दिख रही है आपको हैंडल, हैंडल जो होगा उस हैंडल के साथ में जो पिन लगी होगी वो 90 डिग्री पर लगी होगी इस प्रकार से, है ना। यानी ये आपका हैंडल है, हैंडल के बिल्कुल लंबवत लगी होगी पिन, यानी 90 डिग्री पर ये पिन क्या होगी, क्रॉस कर रही होगी, इसलिए इसको क्रॉस पिन HAMMER कहा जाता है, इसलिए इसको क्रॉस पिन कहा जाता है। काफी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं और कई बार मैंने देखा है, कई बार बच्चा ये बोलता है, बोला कि नहीं साहब ये अगर आपका ऐसा है और ऐसे होकर के मुड़ रहा है, है ना कि नहीं, तो काफी सारे लोग कुछ भी बोल देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। क्रॉस पिन क्या होगा ध्यान रखिएगा, ये भी एक प्रकार का क्रॉस पिन है, है ना, लेकिन मैंने क्ला HAMMER पकड़ रखा अपने हाथ में, लेकिन ध्यान रखना इसको सीधा करो और सीधे करने के बाद में ये जो पिन होनी चाहिए वो 90 डिग्री पर इस हैंडल के साथ में, इस हैंडल के साथ में ये 90 डिग्री पर होनी चाहिए। ये क्ला HAMMER है, ये क्रॉस पिन HAMMER नहीं है, ठीक है, ये क्ला HAMMER है और सीधा होगा, ध्यान रखिएगा ऐसा सीधा होगा और पिन इस तरीके से आपको दिखाई देगी, 90 डिग्री पर दिखाई देगी, इसके साथ 90, जैसा मेरा हाथ रखा हुआ है ना, मेरी उंगलियां जिस दिशा में है, मेरी उंगलियां जिस दिशा में है वो है क्रॉस पिन HAMMER का डिजाइन, ठीक है। चलिए समझ गए होंगे। अब इसका यूज क्या है, ऐसे स्थान जहां सक्रिय जगह होती है, सक्रिय जगह मतलब जहां पर पिन का जो, जो आपका HAMMER रहता है उसका हेड काम नहीं कर पाता है, हेड में भी आपका फ्लैट, फ्लैट हेड जो है, फ्लैट जो है वह काम नहीं कर पाता, वो अच्छी तरीके से उस जगह नहीं पहुंच पाता, वहां पर हम किसका प्रयोग कर देते, क्रॉस पिन का प्रयोग कर देते, जो आसानी से उस कोने वाली जगह में भी किसी भी कील को ठोंक सकता है, समझ रहे हैं। तो फ्लैट जो एरिया है वो जहां काम नहीं कर पाएगा वहां पर इस क्रॉस पिन HAMMER का प्रयोग किया जाएगा और आसानी से ये चीज यहां वहां पर वर्क किया जा सकता है। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे क्या है, आगे की बात देखो। अब आगे आ रहा है स्ट्रेट पिन HAMMER। अब यहां पर ध्यान रखना, स्ट्रेट पिन HAMMER क्या रहेगा, अगर हैंडल के साथ में, अगर हैंडल के साथ में पिन समानांतर है, यानी 180 डिग्री का एंगल बना रही है, हैंडल और पिन एक दूसरे से कितने डिग्री का एंगल बना रही है, 180 डिग्री का एंगल बना रही है, तो वह है स्ट्रेट पिन HAMMER। कौन सा HAMMER है, स्ट्रेट पिन HAMMER। ध्यान सुनिएगा, यहां पर स्ट्रेट पिन यानी जिस दिशा में हैंडल जा रहा है उसी दिशा में ये स्ट्रेट है। देखो ये हिस्सा और ये हैंडल एक दूसरे से क्या है, स्ट्रेट है। तो ध्यान रखना, गलत मत पढ़ना, सही जानकारी लेना, तभी आप रेलवे ALP में सेलेक्ट हो पाएंगे। रेलपी जिन बच्चों का सपना है ALP बनना, वही बच्चे हमसे जुड़े, वही बच्चे हमसे पढ़े, वरना हमें किसी ऐसे बच्चे की जरूरत नहीं है जो एक साथ 8-10 एग्जामों की या 4-5 एग्जामों को माइंड में अपने रखे हुए है। ALP की जॉब सर्वश्रेष्ठ है और आपको उसी का फोकस बनाए रखना है। और हमारे यहां ALP के बनने का सपना नहीं, हकीकत दिखाई जाती है। यहां पर 90% प्लस का स्कोर करने के लिए बच्चों को प्रेरित किया जाता है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ रेलवे ALP को आप टारगेट बना लो। विद इन सिक्स मंथ अगर आप छह महीने भी लगातार ढंग से पढ़ाई कर लेते हैं, गारंटी मेरी है जॉब आपके हाथ में होगा। चलिए आगे चलते हैं। तो ये आपको दिखाई दे रहा है स्ट्रेट पिन HAMMER. ये जनरली क्या काम आता है, ये आपकी नालियां काटने के काम आता है, क्योंकि आप जब बैठते हैं किसी जॉब पर तो सामने की साइड जब आप इसे मारेंगे, जब आप किसी जॉब पर देखेंगे ये जॉब है, उस जॉब पर जब भी आप इस हथौड़े का प्रयोग करेंगे तो ये क्या काट देगा, नालियां काटने का काम आएगा। ठीक है, नालियां काटने का काम आएगा। क्लियर है? तो ये आपका कौन सा हो गया, स्ट्रेट पिन। सभी HAMMER का वजन फिक्स होता है 0.11 किलोग्राम से 0.11 किलोग्राम से, ध्यान रखिएगा 0.91 केजी तक। ठीक है, 0.11 किलोग्राम से 0.91 केजी तक। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, यही आपका फिक्स वजन है। अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला पॉइंट आपको एक एक करके सारे HAMMER समझ में आ रहा है। फ्लैट पिन HAMMER या, या आप कर सकते हो flat pin hammer. Flat pin hammer की दोनों साइड एक दूसरे से, एक दूसरे से सेम होती हैं, यानी ये वाला भी हिस्सा और ये वाला भी हिस्सा दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे से बिल्कुल सेम होते हैं। ठीक है, और आप इसे दो पिन HAMMER या फ्लैट पिन HAMMER भी कह सकते हैं ना, डुअल फ्लैट पिन HAMMER भी कह सकते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे मेरी बात। वैकेंसी कब आएगी बेटा, इसके लिए अगर यही सोच रहे हो, ऑलरेडी पांच साल का समय गुजर चुका है, अगर यही सोचते रहोगे तो यही सोचते रह जाओगे, परीक्षा भी हो जाएगी। परीक्षा के दस दिन पहले आप सोच रहे होंगे अब जबरदस्त तैयारी कर लेंगे, दस दिन में क्रैक हो जाएगा। अभी फॉर्म भरे नहीं है, फॉर्म भरते टाइम भी आप ये कहोगे कि हाँ अभी छह महीने छह महीने में तैयारी कर लेंगे। जो बच्चा सेलेक्ट होने वाला होता है ना, वो एक बात बोलता है कि मुझे कल ही पेपर मिल जाए तो मैं कल ही सेलेक्ट हो जाऊं। अगर ये भावना आपके मन में आ चुकी है तो मैं आपसे कहूंगा कि अब आप क्या मेरे से पूछ सकते हैं कि वैकेंसी कब आएगी। और अगर आपका सिलेबस आज की तारीख में कंप्लीट नहीं है तो ये सवाल को पूछने का हकदार भी आप बिल्कुल भी नहीं है। समझ गए होंगे मेरी बात। तो ये कूटने पीटने के काम आएगा, ठीक है। और जनरली इसको हम लोग कम खरीदते हैं, इस टाइप के HAMMER हम जनरली घर में यूज करने के लिए खरीद लेते हैं ताकि ये इसे ए, एक पंथ दो काज हो जाए, यानी दो तरीके का काम हम लोग कर सकें। चलिए आगे चलते हैं। Flat pin hammer, claw hammer बहुत अच्छा है। क्ला HAMMER के विषय में मैं आपको कहना चाहता हूं, ये जो हाथ में लिया हुआ है ये है क्ला HAMMER. क्ला HAMMER में क्या होता है, यहां पर देखो नालियां कटी होती दिख रही होंगी आपको, है ना, विशेष तौर पर यह दिखाई दे रही होंगी, दो नालियां कटी होती है। इन दो नालियों की वजह से ही हम आसानी से, ये देखो नालियां कटी है ना इसके अंदर बीच में, ये नालियों के बीच में हम कील फंसा करके इसको आसानी से एक लीवर के समान प्रयोग में लेकर और कीलों को निकाल सकते हैं। बाकी ठोकने का काम आगे वाला फ्रंट जो हेड है वो कर ही रहा है, फेस कर ही रहा है इसका, ठीक है। समझ गए होंगे आप मेरी बात को। तो क्ला HAMMER कीलों के जहाँ प्रयोग अधिक किया जाता है, कीलें जहाँ पर ज्यादा प्रयोग में लाई जाती, लगाई जाती, वहाँ पर इसका प्रयोग अधिक होता है। ठोकने का तो काम करेगा ही करेगा, इसके साथ साथ कील को निकालने का भी काम करेगा। और ये एक क्ला HAMMER आपके सामने दिखाई दिया। अगले पॉइंट पर चलते हैं, स्लेज HAMMER. हमारे पास वैसे घरेलू उपयोग में इस HAMMER का प्रयोग नहीं किया जाता है, लेकिन कई जगह पर कूटने पीटने के कार्यों में भी, कार्यों में आप इसका प्रयोग ले सकते हैं। घरेलू कार्यों में कहा जाए तो ये मिनिमम इसका जो वजन रहता है वो दो किलोग्राम रहता है। कितना रहेगा? दो किलोग्राम। और दो किलोग्राम का आप HAMMER अगर यूज कर रहे हो तो किसी भी सतह पर अगर आप जोर से मार देंगे तो वजन दो किलोग्राम तो इसका है, और आपकी स्पीड उस पर दोनों मल्टीप्लाई होकर जब फोर्स लगाएँगी तो सामने वाली जो चीज है उसकी सूरत बिगड़ जाएगी। किसी भी चद्दर को, किसी भी छड़ को आप आसानी से कूट सकते, पीट सकते, मन चाहे आकार में बदल सकते हैं। यानी फोर्जिंग करने के लिए विशेष रूप से जिस HAMMER का प्रयोग किया जाता है वो आपका स्लेज HAMMER है। और आपने देखा होगा लोह, लोहो का जो कार्य करने वाले होते हैं, लोह कर्मी होते हैं, लोह पीटा जो होते हैं, वो जनरली इस HAMMER का उपयोग अधिक करते हैं। ये दो किलोग्राम मिनिमम होता है और दस किलोग्राम अधिकतम रहता है, इसका वजन ज्यादा रहेगा, ठीक है। और ये कूटने पीटने के काम आएगा। इसका हैंडल अपेक्षाकृत अन्य हैमरों के अधिक रहता है। क्लियर है, समझ गए होंगे आप मेरी बात को। और ये गर्म और ठंडी दोनों प्रकार की वस्तुओं पर प्रयोग में लाया जाता है। अगर आपके घर में नींव वगैरह भरने का काम या कुछ ऐसा काम हुआ हो तो इसको गन के नाम से भी जानते हैं, इसे गन भी बोलते हैं। इससे पत्थर वगैरह तोड़ने का भी कार्य किया जाता है। आप सभी इतनी संख्या में मेरे साथ जुड़े हुए हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये क्लास हमारी सेकंड क्लास है, इससे पिछली जो क्लास हमने ली है वो क्लास भी मैं चाहूँगा कि आप सभी क्या कर ले, एक बार उसे भी क्या कर ले, देख ले, ठीक है। उसमें मैंने आपको छेनी के, चीजल के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो एंगल होते हैं उससे जो न्यूमेरिकल आते हैं वो मैंने पिछली क्लास में आपको कराए थे। चलिए अगला है हमारे पास मैलेट। मैलेट जो होता है वो शीशम की, कीकर की, सागवान की, इस प्रकार की लकड़ी का बनाया जाता है। ये जनरली क्या काम करता है, पतली चद्दर जिस पर कोई डेंट वगैरह आ जाता है उस डेंट को ठीक करने का काम करता है। इसका पीडीएफ हमारे ऐप में मिलेगा और ऐप को डाउनलोड करें डिस्क्रिप्शन में लिंक से, ठीक है। तो ये मैलेट है, ये किसी भी मोच को, किसी भी डेंट को ठीक करने का काम करेगा। कौन? मैलेट। लकड़ी का बना होता है, मैंने तीनों चारों पांचों लकड़ियों का नाम ले लिया, इनमें से ही ये आपका क्वेश्चन वहाँ बैठ जाएगा। इसके बाद में आता है सॉफ्ट HAMMER. सॉफ्ट HAMMER में आपको ये वाला भाग, नीचे वाला भाग मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऊपर वाला भाग मत देखना।
ये जो निचला भाग होता है ये पीतल का, ब्रास का या फिर आपका तांबे का, शीशे का बनाया जाता है। अधिक चोट पहुंचाने के लिए, अधिक चोट पहुंचाने के लिए सर्विस लाइन में या फिर आप कह सकते हैं जहां पर आपकी टेस्टिंग लाइन होती है उसके अंदर इस शीशे के HAMMER का प्रयोग किया जाता है ना। इस पर ऊपर की तरफ व्हाइट कलर का लगा हुआ है या आपको दिख नहीं रहा होगा जहां तक है ना, तो ये प्लास्टिक का है। तो प्लास्टिक और शीशा दोनों का या पीतल का दोनों का, ये जनरली क्या करता है, ये पतली चद्दरों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। प्लास्टिक HAMMER, इसके दोनों सिरों पर प्लास्टिक रहती है, इतनी ज्यादा हार्ड भी नहीं रहती तो इतनी ज्यादा नरम भी नहीं रहती। ये बिना स्क्रैच पहुंचाए चीजों को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है तो मैं आपसे एक बात कहूंगा कि आप इस सेशन में रेगुलर जुड़े और जो भी आप पढ़ना चाहते हैं उसको पढ़ने के लिए आप हमें बताएं। इसके साथ साथ पीवाईक्यू, एमसीक्यू भी आपकी आने वाली परीक्षा 2023 के लिए यहां पर कंप्लीट कर, कराए जाएंगे, तो आप सुबह साढ़े दस बजे मुझसे जुड़ना ना भूलें। अगर आप gmade पर नए हैं तो gmade को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ALP से संबंधित सारी जानकारियां आपको रेगुलर बेसिस पर मिलती रहें। और इसके साथ साथ हम केवल और केवल ALP पढ़ाते हैं, ALP के अलावा हम किसी और चीज की यानी लोको पायलट और technician के अलावा हम किसी और चीज की तैयारी नहीं कराते। हमारा सिर्फ यह लक्ष्य है कि एक बच्चे को अपने जीवन में इस वैकेंसी को भरने का या देखने का एक बार मौका मिलता है। ये वैकेंसी पांच साल बाद ही आती है, तो मैं ये कहना चाहूंगा आपका पहला निशाना वो भी कैसा होना चाहिए, अचूक। अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं, बीटेक कर रखा है आपने 22-23 साल की उम्र में अगर टेक्निकल क्वालिफाई हुए हैं तो सिर्फ आपको एक चांस मिलेगा इस वैकेंसी को देखने का। अगर आपने आईटीआई कर लिया है 18 साल 19 साल की उम्र में या 20 साल से पहले, तो हो सकता है आपको इसके दो चांस मिल जाए, लेकिन ये भी बहुत कम होते हैं। तो चलिए आगे बताता हूं मैं आपको। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो सीबीटी वन, सीबीटी टू और साइको तीनों की तैयारी हम एक टाइम में एक साथ करवाते हैं। तो आप सभी सेलेक्ट होने के लिए अगर पढ़ना चाहते हैं, सेलेक्ट होने के लिए पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि ALP का सिलेक्शन का रास्ता gmade से होकर के गुजरता है, तो मैं आपसे कहना चाहूंगा आप three step selection based plan में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इसके साथ साथ मैं अब आपसे कहना चाहूंगा कि ये जो कॉम्बो पैक है ये आपको बहुत सस्ती कीमत पर टिल एग्जाम के साथ में मिल रहा है, वैलिडिटी के साथ में। आप डाउट क्लियरेंस करने के लिए हमारे पास एक ऐप और है जिसमें चलती हुई लाइव क्लास में आप टीचर से बात कर सकते हैं, अपना डाउट जैसे मोबाइल पर, फोन पर और तरीकों माध्यम से आप पूछते हैं, उसी प्रकार से आप चलती हुई क्लास में, रियल लाइव क्लास में, रियल टाइमिंग पर बिना किसी लैगिंग के आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इस सुविधा का भी आप लाभ उठा सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपसे कहना चाहूंगा दोनों ऐप हैं, इसमें gmade लाइव पर आपको कोर्स, gmade पर आपको कोर्स लेना, लाइव केवल डाउट के लिए बना हुआ है। इसमें आपको ऑफलाइन वीडियोस वगैरह डाउनलोड, यानी नेट अगर आप बंद भी कर देंगे तो भी यहां पर आप डाउनलोड करके वीडियो को बार-बार देख पाएंगे।
इसके साथ साथ पीडीएफ आपको डेली का डेली मिलेगा। ऑफलाइन जो डाउट है, जब आपकी क्लास हो जाती है उसके बाद में आप स्क्रीनशॉट लेकर के वहां से पूछ सकते हैं कि हमारा यहाँ पर कोई डाउट था। डेली चार टेस्ट आपको दिए जाते हैं, जो भी क्लास होती है उस क्लास के लास्ट में आपको उससे संबंधित टेस्ट आपके ऐप में ही आपको दे दिए जाते हैं। और लाइव टेस्ट की फैसिलिटी है, ऑल ओवर इंडिया का जो बच्चा है वो हमसे जुड़ करके एक ही समय में अपना लाइव टेस्ट दे सकता है, ताकि उसको वो अपनी वैल्यू देख सके कि हम ऑल ओवर इंडिया किस रैंक पर चल रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपसे यही कहना चाहूंगा, आपने अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट अलग ट्रेड का अलग कोर्स, फिटर के लिए अलग है, इलेक्ट्रिशियन के अलग, मैकेनिकल डीजल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अलग, सभी का कोर्स अलग अलग है। इसके साथ साथ आप जिस जिसको भी कोर्स को खरीदना चाहते हैं उस कोर्स को खरीद सकते हैं। जनरली फीस तीन हजार रहती है, लेकिन विशेष मौकों पर यह फीस थोड़ी कम भी आपको दिखाई देगी। इस समय पर आप जाकर के अपनी फीस को चेक कर सकते हैं और अगर आपको कोई डिस्काउंट प्राइस वगैरह डिस्काउंट वगैरह मिल रहा है तो आप वहां से अपना कोर्स ले सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप किसी भी माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं, सारे माध्यम यहाँ अवेलेबल है। अगर कोई दिक्कत आती है इन केस चौबीस घंटे कभी भी आपको कोई दिक्कत आए तो इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, आप जानकारी ले सकते हैं। और आप कोर्स लेने के बाद में भी यहां पर कॉल करेंगे और अगर कोई समस्या आती है तो बताएंगे, तो आपके विद इन सेकेंड आपका समस्या का निवारण किया जाएगा। यानी कि कोर्स लेने के बाद में भी हम रेगुलरली आपके साथ जुड़े रहेंगे। तो यही था हमारा। अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से ऐप डाउनलोड कर लें और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को एक वीडियो शेयर कर दें ताकि अधिक से अधिक संख्या में सभी बच्चे जुड़ पाएं और इन क्लासों का जो ALP के लिए डेडिकेटेड है उनका लाभ ले पाए। ठीक है, तो आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको अधिक से अधिक जानकारियां जो हैं ALP के संबंध में मिल सकें। Okay, good bye, thank you, best of luck, good bye.